प्रूण और मा ये दो चीजे हम यहां से इस गर्ब रक्तानू को रक्ता के अंदर पढ़ेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं मा की तुविध्यार्तियों अगर मा का रक्त रह रिनात्मक हो रह नेगेटिव हो तो यहां पर मैं लिखता हूं इसका रक्त समूँ अगर रह नेगेटिव है और माता के गर्ब में पल रहे भुरुण का रक्त रह नेगेटिव हो तो यहां पर बात करते हैं मा और भुरुण की तो मा की गर्ब में पल रहा भुरुण जिसका रक्त रह पॉजिटिव है और माता का जो रक्त है वो कैसा है विधिहारतियों रह नेगेटिव है जब प्रथम प्रशव होता है जब विधिहारतियों प्रशव की प्रिकिरिया होती है प्रशव यह हम कौनसा प्रशव पढ़ रहे हैं प्रथम प्रशव यह फर्ष् आपस में मिल जाता है विध्यारतियों अब क्या होगा जब यह रख्थ आपस में मिल जाएंगे तो यहां से जो आरच पॉजिट्यू रख्थ नेगेटिव रख्थ में मिल जाएगा यानि कि जो मा का रख्थ पहले विध्यारतियों कैसा था मा का रक्त पहले विध्यार्कियों ng नेगेटिंग था अब इसमें RH positive युक्त कुछ RBC भी आजाएगी RBC आजाएगी वो RBC कैसी होगी RH positive कारक युक्त होगी RVC होगी जो किसमें आजाएगी विध्यार्कियों मा के रक्त में आजाएगी अब क्या होगा ध्यान देना मा के रक्त में जो ही आरच कारक युग्त आरवीशी आती है तो उस आरच कारक के खिलाप मा के अंदर एक प्रतिरक्षी का निर्माण होता है प्रतिरक्षी का निर्माण होता है जैसे हम कहते हैं विध्यार्टियों आई जी जी प्रतिरक्षी आर एच कारक के विरुद आई जी जी प्रतिरक्षी का विध्यातियों क्या होता है निर्माण होता है और जब ये आई जी जी प्रतिरक्षी बनती है तो इस भुरण पर विध्यातियों क्या प्रभाव पड़ता है तो हम कहींगे प्रथम प्रशव के समय कोई प्रभाव नहीं पड़ता है यह सामाने प्रशव होता है इसमें कोई प्रोबलम कोई समश्या नहीं होती है लेकिन जब विध्यारतियों दूसरा प्रशव होता है द्वित्य बार जब माता गरबती बनती है या हम कहींगे जब की प्रिकरिया होती है तो उस समय की इस्तति को आप देखिए इसमें तो आपने इस्तति को चेक कर लिया कि माता नेगेटिव थी भुरन पोजीटिव था और पोजीटिव रक्त जब माता के नेगेटिव रक्त से मिला तो माता के रक्त में इस रक्त के खिलाफ विध्यार्तिय आरच नेगिटिव भुरुण का रक्त आरच पॉजिटिव जब दूसरी बार भी भुरुण का रक्त आरच पॉजिटिव होता है तो हम क्या कहेंगे कि पहले से मा के रक्त में पहले से मा के रक्त में आरच कारक के विरुद पर्तिरक्षी आई जी जी का नुर्मा वो चुका था विध्यारतियों का वो चुका था इतर देखें जब प्रथम प्रशव की प्रिक्रिया होई थी तो जब मा के रक्त में भुरुण का रक्त मिला था तो इस आरच पॉजिटिव रक्त के खिलाब मा के रक्त में आई जी जी पर्तिरक्षी का निर्मान हो गया था किसके खिलाब इस आरच कारक के खिलाब तो आरच कारक के खिलाब प्रतिरक्षी का निर्मान पहले से हो चुका है और ये प्रतिरक्षी क्या करेगी भी घ्यारतियों इस आरच पॉजिटिव रक्त को नश्ट करेगी किस प्रिक्रिया के द्वारा रुधीर लैंता के द्वा यानि कि यहाँ पर यह आई जी जी प्रतिरक्षी यह आई जी जी प्रतिरक्षी रह कारक युक्त रह कारक युक्त आर्बीशी को नश्ट कर देता है या हम यूँ कहेंगे कि आई जी जी प्रतिरक्षी आर एच पॉजिटिव रक्त को नश्ट कर देता है या फिर यूँ कहेंगे कि रुदीर लैंता की प्रिकिरिया द्वारा कि प्रिकिरिया द्वारा आरच कारक युक्त आरच कारक युक्त रक्त कणिकाएं नश्ट हो जाती है अब विध्यारतियों क्या इफेक्ट पड़ेगा ये घटनाय हो रही है कब हो रही है दूसरे प्रशव के समय हो रही है जब इस प्रकार की घटनाय होती है तो भोरण की मृत्यू विध्यारतियों कब हो जाती है गर्ब में ही हो जाती है भोरण की गर्ब में ही मृतियू बहुत कम सांसेज रहते हैं कि वह भोरण बच जाएं अगर बच भी जाता है तो भी ये विध्यारतियों कई रोगों से ग्रस्त होता है जैसे कि हिपेटाइटिस रोग से या फिर हम कहेंगे कि वह शिशू बिलकुल दुरुबल होगा तो ये इस प्रकार के रोग हो जाएंगे या रोग नहीं होगे तो वो गर्ब में ही मर जाएगा और जब गर्ब में मृति हो जाती है किस कारण होती है इस रुधीर लैंता के कारण किसके कार्ण विध्यार्तियों रुधीर लयंता के कारण रोग ग्रस्त होना ही विध्यार्तियों क्या कहलाता है गरब रक्तान पोरक्ता कहलाता है आगे हम बात करें कि इस समश्या का समाधान कैसे करें इस समश्या का निदान कैसे करें तो विध्यार्तियों इस समश्या से छ प्रत्मपरशव् हो जाता है तो प्रत्मपरशव् के 120 घंटे के भीतर परति आई जी जी डिका देना चाहिए जिसे हम कहते हैं इंटी रह डी टीका अगर ये टीका मा को दिया जाता है तो मा के अंदर जो ये आई जी जी पर्तिरक्षी उत्पन हुई थी ये पर्तिरक्षी विध्यारतियों नस्ट हो जाएगी जो आरेच का रख के विरुद पर्तिरक्षी उत्पन हुई थी वो पर्तिरक्षी नस्ट हो जाएगी और जब दूसरी बार विध्यारतियों की रख्त कणि का रह पॉजिटिव हैं तो कोई दिकत कोई समश्या नहीं आने वाली हैं तो यहाँ पर हम यह कहींगे कि 24 गंटे के भीतर पर्ति आई जी जी टी का दिया जाता हैं तो कोई समश्या नहीं होती हैं दूसरा प्रशव भी सामाने हो जाएगा दूसरा प्रशव भी विध्यारतियों कैसा हो जाएगा सामाने हो जाएगा इसके अत्रिक विध्यारतियों हम बात करें पर्ति आई जी जी टी की तुछका एक और उपनाम है इसको कहते हैं विध्यारतियों रोहो गम तिका इसका एक और नहा में इसको हम कहते हैं रोहो गम त प्रकार से विध्यार्ती, आपने इस वीडियो के अंदर अच्छ हे से समझ लिए गर्व रक्तानू प्रक्ता को और किसी समझ्यासिया एंग कैसे शुटकारा पा सकते हैं, इस समझ्या का हम निदान कैसे कर सकते हैं उसके बारे में हमने पढ़ में पढ़ा, अगर आपको इए वीडियो अच्छा लगा है पसंद आया है तो लाइक करें शेयर करें चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेश कर दें लगातार हमारी साथ जुड़े रहने के लिए आप सभी विध्यार्टियों का प्रेम पुर्वक बहुत बहुत धन्यवाद झाल